नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बत्तीसवीं न्यायिक सेवा मुख्य परीक्षा का शेड्यूल जारी। बिहार के खिलाड़ियों ने National Games में जीते चार और पदक। बिहार शिक्षक नियुक्ति के द्वितीय चरण की घोषणा। साइबर अपराध को लेकर ADG Nayyar Hasnain खान का बयान। विश्व कप से बाहर होने के बाद हार्दिक पांड्या का बयान। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। बत्तीसवीं न्यायिक सेवा मुख्य परीक्षा का शेड्यूल जारी। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो BPSC बत्तीसवीं न्यायिक सेवा की मुख्य परीक्षा में भाग ले रहे हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा बत्तीसवीं न्यायिक सेवा मुख्य परीक्षा का शेड्यूल जारी कर दिया गया है, जिसे लोग BPSC की आधिकारिक वेबसाइट bpsc.bih.nic.in पर जाकर देख सकते हैं। बता दें कि जारी किए गए अधिसूचना के अनुसार बत्तीसवीं न्यायिक सेवा मुख्य परीक्षा का आयोजन 25 नवंबर 2023 से 29 नवंबर 2023 तक होगा, जो कि दो पालियों में आयोजित किया जाएगा। पहली पाली की परीक्षा का समय सुबह नौ बजे से दोपहर बारह बजे तक निर्धारित किया गया है, तो वहीं दूसरी पाली की परीक्षा दोपहर दो बजे से शाम साढ़े पांच बजे तक आयोजित किया जाएगा। वहीं इस परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड परीक्षा शुरू होने के एक सप्ताह पहले वेबसाइट पर अपलोड कर दिए जाएंगे। बिहार के खिलाड़ियों ने National Games में जीते चार और पदक। गोवा में चल रहे सैंतीसवें National Games में बिहार के खिलाड़ियों के द्वारा चार और पदक अपने नाम करके राज्य का मान ऊंचा करने का काम किया गया है। बता दें कि इन चार पदक को जीतने के बाद अब बिहार के कुल पदक की संख्या सात हो गई है। मालूम हो कि बिहार राज्य खेल प्राधिकरण के महानिदेशक सह मुख्य कार्यकारी अधिकारी रविंद्रन शंकरन के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार बिहार के मुजफ्फरपुर की बेटी ईशा मिश्रा और गोपालगंज के आशीष कुमार के द्वारा वुशु प्रतिस्पर्धा में कांस्य पदक जीतकर बिहार को गौरवान्वित करने का काम किया गया है। वहीं इसके अलावा ताइक्वांडो पुरुष वर्ग प्रतिस्पर्धा में विवेक मिश्रा के द्वारा भी कांस्य पदक जीता गया। बिहार बोर्ड इंटर परीक्षा का फॉर्म भरने की तिथि बढ़ी। अगर आप भी उन छात्रों में से हैं जो वर्ष 2024 में होने वाले बिहार बोर्ड इंटर परीक्षा में शामिल होने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा इंटरमीडिएट परीक्षा 2024 के लिए परीक्षा फॉर्म भरने की तारीख को आगे बढ़ाकर 10 नवंबर 2023 तक कर दिया गया है। बता दें कि बोर्ड के द्वारा यह निर्णय छात्र छात्राओं के हित को देखते हुए लिया गया है। वहीं बोर्ड की ओर से दी गई जानकारी के अनुसार इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा 2024 के लिए रजिस्ट्रेशन कराए हुए विद्यार्थियों का ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म उनके शिक्षण संस्थान द्वारा विलंब शुल्क के साथ 10 नवंबर 2023 तक भरा जा सकेगा। इसके लिए शिक्षण संस्थान को website H T T P S colon slash slash senior secondary dot Bihar board online dot पर जाना होगा। परीक्षा फॉर्म भरने या शुल्क जमा करने में किसी प्रकार की असुविधा होने पर हेल्पलाइन नंबर शून्य छह एक दो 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 तीन शून्य शून्य तीन नौ पर संपर्क किया जा सकता है।
बिहार शिक्षक नियुक्ति के द्वितीय चरण की घोषणा। अगर आप भी बिहार शिक्षक भर्ती चरण दो का इंतजार कर रहे हैं तो आपके लिए अच्छी खबर है। बता दें कि BPSC के चेयरमैन अतुल प्रसाद के द्वारा आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर यह जानकारी दी गई है कि बिहार लोक सेवा आयोग की तरफ से ली जाने वाली द्वितीय अध्यापक नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा के लिए आवेदन की शुरुआत 5 नवंबर 2023 से होगी। वहीं आवेदन करने की अंतिम तारीख 25 नवंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। बता दें कि इस बार द्वितीय चरण शिक्षक नियुक्ति प्रतियोगिता के तहत चौवन हजार सात सौ अस्सी पदों पर शिक्षकों की भर्ती की जाएगी, जिसमें मध्य विद्यालय यानी कि कक्षा छह से आठ वर्ग तक के विद्यालय अध्यापक के लिए कुल पद सोलह हजार एक सौ चालीस होंगे। तो वहीं माध्यमिक विद्यालय कक्षा नौ से दस तक के विद्यालय अध्यापकों के लिए कुल पद अठारह हजार आठ सौ सत्तर होंगे। कक्षा नौ से दस तक के विशेष विद्यालय अध्यापक के लिए कुल पद दो सौ सत्तर और उच्च माध्यमिक विद्यालय कक्षा ग्यारह से बारह तक के विद्यालय अध्यापकों के लिए कुल पद अठारह हजार पाँच सौ सतहत्तर होंगे। बिहार में आठ महीने के अंदर इतने बच्चे हुए गुमशुदा। भारत सरकार के web portal track the missing child G O V dot in पर दर्ज की गई जानकारी से यह बात निकलकर सामने आई है कि बिहार में 2023 के पहले आठ महीनों में पाँच हजार नौ सौ अंठावन बच्चे गुमशुदा हुए हैं, जिनमें लड़की बच्चों की संख्या 5117 है तो वहीं लड़के बच्चों की संख्या 841 है। हालांकि इन गुमशुदा बच्चों में से बिहार पुलिस के द्वारा 2799 बच्चों को ढूंढ निकाला गया है, जिसमें से 2416 बच्चे लड़कियां तो वहीं तीन सौ तिरासी बच्चे लड़के शामिल हैं। वहीं बाकी बच्चे बच्चों को खोजने के लिए कोशिश की जा रही है। इस बारे में बिहार पुलिस के एडीजी मुख्यालय जितेंद्र सिंह गंगवार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि गुमशुदा बच्चों को लेकर राष्ट्रीय स्तर पर चाइल्ड लाइन कार्यक्रम बनाया गया है, जिसका संचालन भारत सरकार के महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के अधीन चाइल्ड लाइन इंडिया फाउंडेशन के द्वारा किया जाता है। इकतीस हजार नौ सौ बिरासी पदों पर शिक्षक नियुक्ति को लेकर सत्रह जिलों के रोस्टर में संशोधन। सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा कक्षा छह से आठ में इकतीस हजार नौ सौ बिरासी पदों पर शिक्षक नियुक्ति को लेकर सत्रह जिलों के रोस्टर में संशोधन किया गया है। वहीं इस बारे में सत्रह जिलों के साथ ही सभी जिलों को अंतिम रिक्त सूची भेज दी गई है। बता दें कि रोस्टर कोटिवार और विषयवार संशोधित किया गया है। इसको लेकर प्राथमिक शिक्षा निदेशक मिथिलेश मिश्र के द्वारा इन सत्रह जिलों के डीईओ को निर्देश दे दिया गया है। वहीं सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा संशोधित सूची को देखते हुए निर्देश दिया गया है कि अपने जिले से संबंधित रोस्टर में इसी संशोधन के अनुसार प्रक्रिया करेंगे। मालूम हो कि सूबे में सबसे अधिक गणित विज्ञान में ग्यारह हजार चार सौ अंठावन, फिर सामाजिक विज्ञान में आठ हजार दो सौ सोलह रिक्तियां हैं। गणित विज्ञान और सामाजिक विज्ञान में सबसे ज्यादा रिक्तियां मुजफ्फरपुर जिले में हैं। साइबर अपराध को लेकर ADG Nayyar Hasnain खान का बयान। आर्थिक अपराध इकाई के द्वारा ADG Nayyar Hasnain खान के द्वारा बीते दिन आयोजित समीक्षा बैठक में साइबर अपराध से संबंधित शत प्रतिशत कांडों को थाने में दर्ज किए जाने और इन मामलों की त्वरित जांच पर अधिकतम एक सप्ताह के अंदर उचित कार्रवाई किए जाने का निर्देश दिया गया है। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि एफआईआर दर्ज किए जाने के साथ ही पीड़ित व्यक्ति की राशि को होल्ड कराने हेतु तत्काल संबंधित बैंक या वित्तीय कंपनी को ईमेल की प्रक्रिया की जाए। ईओयू एडीजी के द्वारा जिलों के साइबर थानों में अब तक दर्ज प्राथमिकी, गिरफ्तारी, बरामदगी और कांड का निष्पादन आदि बिंदुओं पर भी विस्तृत चर्चा की गई और साथ ही साइबर अपराध के रोकथाम हेतु आमजनों के बीच व्यापक रूप से साइबर जागरूकता अभियान चलाने का भी निर्देश दिया गया है। पटना मेट्रो के कॉरिडोर वन पर निर्माण कार्य ने पकड़ी रफ्तार। बीते दिन शुक्रवार को पटना मेट्रो प्रोजेक्ट के कॉरिडोर वन, जो कि दानापुर से मीठापुर वाया बेली रोड से पटना जंक्शन तक बनाए जाने वाले हैं, उस पर दूसरे एलिवेटेड सेक्शन का पहला you girder Mithapur के पास लॉन्च किया गया। बता दें कि क्रेन की मदद से इसे दो पियर कैप्स के बीच लॉन्च इस you girder के ऊपर ही भविष्य में मेट्रो ट्रैक बिछाने व स्टेशन के निर्माण की प्रक्रिया होगी। बता दें कि आधिकारिक जानकारी के अनुसार कॉरिडोर वन का एलिवेटेड सेक्शन दो भाग में बटा है, जिसके पहले सेक्शन पर you girder की लॉन्चिंग की शुरुआत पंद्रह सितंबर से हो गई थी। वहीं दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन के अधिकारी के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार सत्रह दशमलव नौ तीन किलोमीटर लंबे कॉरिडोर वन में कुल चौदह एलिवेटेड और अंडरग्राउंड स्टेशन हैं। मांझी द भारत रत्न गया में बड़े पर्दे पर हुई रिलीज। बीते दिन गया में मांझी द भारत रत्न फिल्म को बड़े पर्दे पर रिलीज किया गया। बता दें कि इस फिल्म में मुख्य अभिनेता की भूमिका इंजीनियर देवेंद्र मांझी निभा रहे हैं। वहीं इस फिल्म में यह दिखाने की कोशिश की गई है कि भारत रत्न देने में गरीब और अमीर के लिए अलग अलग मायने हैं, लेकिन यह फिल्म इसलिए चर्चा में आई है क्योंकि इस फिल्म में बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी के द्वारा भी एक छोटी सी किरदार निभाई गई है। दरअसल इस फिल्म में जीतन राम मांझी बाबा दशरथ मांझी को भारत रत्न दिलाने के लिए आंदोलन के हिमायती बने हैं। उन्होंने इस फिल्म के माध्यम से यह दिखाने की कोशिश की है कि आंदोलन तक तब तक करो जब तक के उसके नतीजे न निकल आए। वहीं इस फिल्म के अभिनेता देवेंद्र मांझी के द्वारा कहा गया कि इस फिल्म में मैंने अपने कॉलेज के दिनों के समय का भी वर्णन किया है। इस फिल्म की शूटिंग गया, बोध गया और झारखंड में हुई है। इस फिल्म की पूरी कहानी दशरथ मांझी के परिवार के इर्द गिर्द घूमती है। निजी स्कूलों में नर्सरी दाखिले पर होगी सीबीएसई की नजर। राज्य के निजी स्कूलों के द्वारा नर्सरी दाखिला में मनमानी न किया जा सके और न ही सीट के कई गुना आवेदन लिया जा सके और न ही अभिभावकों को महीनों का इंतजार करवाया जा सके, इसके लिए इस पर सीबीएसई की ओर से नजर रखी जाएगी। इसको लेकर सीबीएसई के द्वारा सभी निजी स्कूलों को दिशा निर्देश भी दे दिए गए हैं। बता दें कि इस बार राज्य के निजी स्कूलों में एक लाख संतावन हजार चार सौ चालीस बच्चों का दाखिला होना है, जो कि नई शिक्षा नीति के तहत लिया जाएगा। मालूम हो कि पहली बार होगा कि नर्सरी नामांकन में सीबीएसई के द्वारा हस्तक्षेप किया जाएगा। वहीं स्कूलों को नामांकन के नोटिफिकेशन को लेकर पूरी प्रक्रिया स्कूल वेबसाइट और बोर्ड वेबसाइट पर अपलोड करनी होगी और साथ ही नामांकन शुल्क की जानकारी भी देनी होगी। मालूम हो कि नवंबर के अंतिम सप्ताह में नामांकन का शेड्यूल जारी कराना शुरू कर दिया जाएगा। वहीं ऑनलाइन आवेदन की शुरुआत दिसंबर तक होगी। सुबह सुबह पटना की सड़कों पर निकले cm Nitish, जदयू ऑफिस का भी लिया जायजा। आज सुबह सुबह बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार राजधानी पटना की सड़कों पर निकले, जहां वे सबसे पहले मुख्यमंत्री आवास से निकलकर जेडीयू दफ्तर पहुंचे। इस दौरान उन्होंने करीब 10 मिनट जेडीयू दफ्तर में अपना समय बिताया और सभी चीजों की बारीकी से जानकारी लेने के बाद यह भी जानने की सुबह सुबह पार्टी दफ्तर में कौन-कौन से नेता और पदाधिकारी मौजूद रहते हैं। इसके बाद cm Nitish यहां से निकलकर सीधे मंत्री विजय चौधरी के घर पहुंचे और बातचीत की। वहीं इस दौरान इन दोनों नेताओं के बीच वर्तमान में राजनीतिक परिवेश को लेकर भी बातचीत हुई। वहीं इसके बाद cm Nitish प्रधान सचिव दीपक कुमार से मिलने पहुंचे। मालूम हो कि इससे पहले बीते दिन शाम को उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव और लालू यादव अचानक से मुख्यमंत्री आवास पहुंच गए, जहां उनके बीच लगभग आधे घंटे तक बातचीत चली। बीजेपी के आरोपों का शिक्षा मंत्री ने दिया जवाब। बिहार में शिक्षक नियुक्ति को लेकर बीजेपी और एनडीए के तमाम दलों के द्वारा लगातार बिहार सरकार पर हमला बोला जा रहा है। वहीं अब बीजेपी के आरोपों का बिहार सरकार में शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर के द्वारा जवाब दिया गया है। उन्होंने कहा कि बीजेपी से अंक गणित सीखने की जरूरत नहीं है, सब कुछ पब्लिक डोमेन में है और बीजेपी के लोग कुछ का कुछ बोल रहे हैं। उन्हें तो पहले दो करोड़ नौकरी खोजना चाहिए जो केंद्र सरकार ने वादा किया था। किसानों की आय दोगुनी करनी थी, सीमा पर चौकसी बढ़ाने की बात कही गई थी, लेकिन चीन देश के भीतर घुस गया है, लेकिन मीडिया इसे नहीं चलाएगी। उन्होंने कहा कि महागठबंधन की सरकार ने बिहार के लोगों से जो वादा किया था उसे पूरा करने की दिशा में काम किया जा रहा है। जिनको जुमलेबाजी करना है वो जुमलेबाजी में लगे हुए हैं। cm Nitish को कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने किया फोन। बीते गुरुवार को पटना के मिलर हाई स्कूल में सीपीआई द्वारा आयोजित रैली भाजपा भगाओ देश बचाओ में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा कांग्रेस को लेकर एक बयान दिया गया था कि फिलहाल कांग्रेस का ध्यान इंडिया गठबंधन में नहीं बल्कि पांच राज्यों में हो रहे चुनाव पर है। वहीं अब मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार ऐसा कहा जा रहा है कि cm Nitish की इस नाराजगी को दूर करने के लिए कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के द्वारा उन्हें फोन किया गया है, जिसमें कांग्रेस को लेकर नीतीश कुमार के मन में रहे संशय को खड़गे के द्वारा दूर करने की कोशिश की गई है। वहीं इसके अलावा उनके बीच मौजूदा पांच राज्यों में हो रहे विधानसभा चुनावों और उसके बाद की राजनीतिक स्थितियों पर चर्चा तेज हो गई है। साथ ही इंडिया गठबंधन को कैसे आगे बढ़ाया जाए, इसके लिए कब बैठक हो, इन मुद्दों पर भी दोनों में बातचीत हुई। विश्व कप से बाहर होने के बाद हार्दिक पांड्या का बयान। स्टार ऑलराउंडर हार्दिक पांड्या को बांग्लादेश के खिलाफ खेले जाने के दौरान लगी चोट के कारण उन्हें विश्व कप 2023 के टूर्नामेंट से बाहर कर दिया गया है। वहीं अब बाहर होने के बाद हार्दिक पांड्या के द्वारा अपने इंस्टाग्राम पर अपनी एक फोटो शेयर कर अपना बयान दिया गया है। उन्होंने लिखा है कि इस तथ्य को पचाना कठिन है कि मैं विश्व कप के शेष भाग में नहीं खेल पाऊंगा। मैं पूरी भावना के साथ टीम के साथ रहूंगा और हर खेल की हर गेंद पर उनका उत्साहवर्धन करूंगा। सभी की शुभकामनाओं, प्यार और समर्थन के लिए धन्यवाद। यह अविश्वसनीय है। यह टीम विशेष है और मुझे यकीन है कि हम सभी को गौरवान्वित करेंगे। आप सभी को प्यार। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब हार्दिक पांड्या के टीम से बाहर होने के बाद उनकी जगह पर प्रसिद्ध कृष्णा को टीम में शामिल किया गया है। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी शनिवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य सात रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात नौ रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव तीन नौ रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन शून्य रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव दो पांच रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह एक रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव आठ चार रुपए प्रति लीटर निर्धारित है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव तीन पाँच रुपए प्रति लीटर और डीजल पंचानवे दशमलव नौ नौ रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, बिहार के खिलाड़ियों ने National Games में अब तक कुल कितने पदक जीते हैं? ऑप्शन ए सात, ऑप्शन बी तीन, ऑप्शन सी पांच, ऑप्शन डी चार। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए सात। अगला सवाल, बिहार में बीते आठ महीने के अंदर कुल कितने बच्चे गुमशुदा हुए हैं? Option A 2416, option B 2799, option C पाँच हजार नौ सौ अंठावन, ऑप्शन डी पाँच हजार एक सौ सत्रह। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी पाँच हजार नौ सौ अंठावन। अगला सवाल, BPSC बत्तीसवीं न्यायिक सेवा मुख्य परीक्षा की शुरुआत कब से होगी? ऑप्शन ए 26 नवंबर 2023, ऑप्शन बी 18 नवंबर 2023, ऑप्शन सी 29 नवंबर 2023, ऑप्शन डी 25 नवंबर 2023। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 25 नवंबर 2023। अगला सवाल, विश्व कप 2023 से बाहर होने के बाद हार्दिक पांड्या का रिप्लेसमेंट खिलाड़ी कौन है? Option A Deepak Chahar, option B Washington Sundar, option C Axar Patel, option D Prasidh Krishna. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी प्रसिद्ध कृष्णा। अगला सवाल, बिहार बोर्ड इंटर परीक्षा का फॉर्म भरने की तिथि कब तक बढ़ाई गई है? ऑप्शन ए 12 नवंबर 2023, ऑप्शन बी 10 नवंबर 2023, ऑप्शन सी 15 नवंबर 2023, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 10 नवंबर 2023। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है प्रिंस कुमार सिंह, रंजीत मिश्रा, गोनर शर्मा, मोहम्मद असलम, नीरज आर्यन, मदन कुमार मोहित, मुटुर रंगीला, सुशीला कुमारी, सूर्यभूषण, बिट्टू कुमार, संजीव कुमार, चंदन कुमार, अर्जुन राम, अंकित, अनिल कुमार भगत। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, बिहार के खिलाड़ियों के गोवा में चल रहे National Games में पदक जीतने पर आप क्या कहना चाहेंगे? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।